तो दूसरे शुरू में बात करने वाली computer age management services CAMS की तो दोस्तों कैंप के शेयरिंग बटन में कुछ बड़ी चीज़ हमें देखने को मिल रहा है। वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, लेकिन सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पर देख लो कि स्टॉक के लिए जो सबसे बड़ा अभी रेजिस्टेंस यहाँ पर बना हुआ है। 2600 का लेवल तो अगर 2600 का लेवल ऑफसाइड कैंप ब्रेक करते हैं तो आपको आने वाले टाइम में 3000 तक के भी लेवल्स यहाँ पर क्या होंगे? देखने को मिल जाएँगे तो ये चीज़ आपको क्या करना है यहाँ पर ध्यान में रखकर चल रही है। वैसे कंपनी काफ़ी बढ़िया है। लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो। ऑलरेडी काफ़ी बड़े कनेक्शन में तो रिस्क टूरिस्टों काफ़ी फेवरेबल है। तो अगर किसी को यहाँ पर बाइंग करनी है तो डेफिनेटली आप इन लेवल्स के ऊपर बात करके चल सकते हो। बेस बाइंग लेवल तो कौन सा होगा? तो अगर बाई चांस मार्केट के अंदर कनेक्शन आधार कैंप में भी फॉ देखने को मिलता है तो 2300 का लेवल बेस्ट होगा यहाँ पर खरीदारी करने के लिए। तो अगर 300 के सराउंडिंग अगर ये स्टॉक आपको मिलता है तो मस्त बाय है। लेकिन अभी भी आप करंट मार्केट प्राइस के ऊपर कुछ क्वांटिटी ऐड करके चल सकते हो। तो अभी हम बात करते हैं रोलिंग पैटर्न के चेंजेस की तो सबसे पहले हम बात करेंगे मेन चीज़ के ऊपर फोकस रहता है। फाइव फाइव का जो स्टेक यहाँ पर तीस प्रतिशत के आसपास का था, वो चेंज होकर यहाँ पर हुआ है अट्ठाईस प्रतिशत, ठीक है मतलब फाइव से यहाँ पर क्या किया से लिंक किया है अभी तो सेकंड नंबर पे आते म्यूचुअल फंड म्यूचुअल फंड का यहाँ पर जो स्टेक है वो एक प्रतिशत से यहाँ पर इंक्रीज हुआ, जो छह था ऑलमोस्ट रफली अराउंड पाँच दशमलव सात के समथिंग था, वो भी छह दशमलव सात आठ के आसपास का। आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। थर्ड चीज़ तो यहाँ पर आती है बड़े फंड्स तो एलआईसी जो था यहाँ पर दो दशमलव सात प्रतिशत के आसपास का स्टेक होल्ड करता था। अभी उन्होंने यहाँ पर क्या की एडिशन किया और उनका जो नया स्टॉक है वहाँ पर तीन दशमलव छह सात के समथिंग यहाँ पर निकल कर आ रहा है। तो फाइव एस यहाँ पर थोड़े से देरी से बाकी अपने जो इंडियन म्यूचुअल फंड हैं और एलआईसी की बात करें तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बोली से जो भी यहाँ पर प्रमोटर का स्टेक है तो प्रमोटर का स्टेक हमें एसेट यहाँ पर देखने को मिल रहा है और पब्लिक का जो स्टेक है वो यहाँ पर हमें बढ़ता हुआ देखने को मिला है। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको यहाँ पर क्या करना है? कैंपस के अंदर पोजीशन क्रिएट करनी है। अगर प्रमोटर्स ने भी यहाँ पर क्या किया हो तो थोड़ा सा सेल्फ किया होता तो हमें थोड़ी सी यहाँ पर दिक्कत देने वाली बात यहाँ पर सामने आ जाती क्योंकि प्रमोटर्स कंटिन्यूअसली पिछले एक साल से कंपनी के अंदर यहाँ पर माल बेचे जा रहे हैं। तो हमें यह देखना है कि एक्चुअली में जो ऑफिशियल डेटा सामने आता है, वो किस तरह से आता है, ठीक है, और स्क्रीन पे भी किस तरह से डेटा इसका जो होता है वो डिस्प्ले करता है। तो दूसरी ओर हम यही करते वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर लेना।